हाय एवरीवन, आज की जो वीडियो है ना, ये है DRDO की 2-DG जो दवा आई है नई, जिस पे कोरोना patient पे देने पे बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है, ये इसे परमिशन मिल गई है और ये कैसे वर्क करती है ये आज मैं आपको वीडियो में बताने वाली हूँ। सो, ये जो DRDO की दवा है ये डॉक्टर रेड्डी के कोलैबोरेशन में बनी हुई है और ये इंडिया में ही निर्मित हुई है, इंडिया की ही खुद की बनी हुई ये दवा है और ये बहुत अच्छा वर्क करती है। और ये सबसे पहले बात करते हैं कि ये करती क्या है। सो, ये वायरस को मिलने वाली जो एनर्जी होती है ना, उसे ये बंद कर देती है। ये सूडो ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स होता है जो कि वायरस को जो एनर्जी देता है ना, उसे ये बंद कर देती है। वायरस जो है इसे वायरस एनर्जी के लिए इसे ग्लूकोज के समझकर इसे इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उन्हें नहीं पता कि ये ग्लूकोज उन्हें कितना ज़्यादा नुकसान पहुंचाती है। जो 2-DG दवा है सिर्फ वायरस से संक्रमित कोशिकाओं में जमा हो जाती है। कोरोना patient को कोरोना से जब वो रिकवरी होते हैं तो उन्हें बहुत ज़्यादा कमजोरी महसूस होती है ना। क्यों महसूस होती है कि जो उनको दवा चलता है वो उनके कोरोना के जो सेल्स है उसे तो मारता ही है, साथ साथ उनके जो अच्छे सेल्स होते हैं ना उन्हें भी वो नष्ट कर देता है। लेकिन जो 2-DG दवा है ये सिर्फ संक्रमित कोशिकाओं पे ही जाके जमा होती है, जबकि जो अच्छे कोशिका होते हैं उन्हें बिल्कुल भी क्षति नहीं पहुंचाती है। और जब वो जमा हो जाती है तो वहाँ पे वायरस के जो जितने भी मल्टीप्लिकेशन होते हैं उसे वो बंद कर देती है। वायरस इसे एनर्जी के रूप में ग्लूकोज समझकर इस्तेमाल करते हैं और वायरस को जब एनर्जी नहीं मिलती तो नए वायरस का बनना भी बंद हो जाता है। आप यहाँ पे देख रहे हैं कैसे वायरस का बनना यहाँ पे बंद हो गया है। और ये जो वायरस की जो मल्टीप्लिकेशन होती है ना, मल्टीप्लिकेशन करने के कारण ही ना बहुत ज़्यादा तौर पे हो, और जब वायरस की मल्टीप्लिकेशन होगी ही, वायरस की संख्या जब बढ़ेगी नहीं तो मरीज़ जल्दी से जल्दी रिकवरी भी हो जाता है। ऑक्सीजन की ज़रूरत कम पड़ती है वैसे मरीजों को जिनमें ये 2-DG दवा दी जा रही है, जल्दी से जल्दी वो रिकवर कर रहे हैं। RT P C R report भी उनकी निगेटिव आ जा रही है। और इसे यूज कैसे करते हैं ये मैं आपको बताने वाली हूँ। सो पैकेट में पाउडर की तरह ये होती है जिसे पानी में घोल कर मरीजों को दिया जाता है। और इसका जो ट्रायल बीस दिसंबर 2020 से मार्च 2021 के बीच हुआ था और देश के 27 कोविड अस्पतालों में ना इसका ट्रायल शुरू हो गया था, जिसमें पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, यूपी, गुजरात, ये सारे जगह उसमें शामिल है। बहुत सारे तेलंगाना, कर्नाटका, तमिलनाडु भी ये सब उसमें शामिल है। सो ये डी टू डीऑक्सी डी ग्लूकोज ये सैशे के रूप में आती है, जिसे कि मरीजों को पानी के रूप में उसे दिया जाता है। बहुत हेल्प करती है मरीजों को रिकवर होने में। जो मरीज़ पहले 13 से 14 दिन में रिकवर होते थे वो मरीज़ अब 10 दिनों में ही रिकवर हो जा रहे हैं उनकी, क्योंकि उनकी अवधि कम कर दे रही है ये। और ये बहुत ही अच्छा ये दवा है। सो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और आपको 2-DG के बारे में जितनी भी आपकी नॉलेज है, जो आपको कन्फ्यूज़न था वो सब खत्म हो गई होगी। सो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा।